प्रिय भक्त जनो जै श्री राम भक्त जनो भगवान श्री गनेश को इस रष्टी में भला कोन नहीं जानता चाहे फिर वो किशी भी ध्रम का क्यों ना हो क्योंकि भगवान गनेश का जनम घर्ब से नहीं हुआता बलकि माता पारवती के सरीर शे निकले मेल यानि सरीर पर जमे धूल वा मिट्टी के करोशे हुआ था इसलिए भक्त जनो गनेश जी को पालन करता रिन हरता वा परतम पुझ्य देवता के रूप में माना जाता है इसलिए आपने देखा होगा कि हमारे ध्रम में जब भी किसी सुपकारी की सुरुवात होती है तो सबसे पहले भगवान शिरी गनेश को ही पूझा जाता है और इनके मंत्रों का ही उच्चरन किया जाता है भक्तजनों आज हम जिस मंत्र का उच्चरन करने वाले हैं वह बहुती सक्ति साली है अगर आपके जीवन में परेशानिया, मुश्वते, संकट वह धनकी कमी का आबास है या कोई भी कारी है सपल होते होते ऐ सपल हो रहा है मन में हमेशा ही चिंता बनी रहती है दुख दर्द के कारण काम में मन नहीं लगता या साधी विवाव में विलंब हो रहा है तो आपको शिर्प इस मंत्र का सच्चे मन्शे एक बार सरवन करना है आपको इस मंत्र का जाप पूरे 108 बार करना है परंतु एक बात का विशेश ख्याल रहे कि जब भी मंत्र का जाप या सरवन करे मंत्र को पूरा 108 बार होने तक सुने और मंत्र को बीच बीच में बंद ना करे ताकि मंत्र का पून लाब आपको मिल सके। भक्त जनुग आप इस कनेश मंत्र को अपने दुकान या घर में कहीं भी सुन सकते हैं। साथ ही हम आसा करते हैं कि इस मंत्र से आपको शिग्र अतिशिग्र लाब मिलेगा। और अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करियेगा। ओम नमु गणपते कोबेर येक्द्रीको पट्स्वाहा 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 ओम नमु गणपते कोबेर येक्द्रीको पट्स्वाहा